हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। दोस्तों आज है 5 मई और दिन है बुधवार का। आइए शुरू करते हैं आज के दैनिक रोजगार समाचार। तो यूपी PCS 2021 में दो अतिरिक्त अवसरों की भी मांग की जा रही है अभ्यर्थियों के द्वारा, और कोरोना की वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए प्रतियोगी छात्रों ने PCS 2021 कुछ समय के लिए स्थगित करने और दो अतिरिक्त अवसर देने की मांग करी है। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे ने मंगलवार को इस संबंध में पत्र भेजा है। दो अवसर देने के लिए फॉर्म भरने का पुनः समय प्रदान करने का अनुरोध भी किया गया है। तो इससे जुड़ी जो खबरें हैं वो अलग-अलग समाचार पत्रों में प्रकाशित हुई हैं, आप देख सकते हैं। पीसीएस में दो अतिरिक्त अवसर के लिए अड़े अभ्यर्थी, कोरोना संक्रमण के मद्देनज़र PCS 2021 परीक्षा स्थगित करने की भी मांग और इसके लिए मुख्यमंत्री को पत्र लिखा गया है। कोविड के प्रकोप से समाज का कोई वर्ग अछूता नहीं रहा, इसमें प्रतियोगी छात्र भी शामिल हैं। कई प्रतियोगी छात्रों की कोविड संक्रमण की चपेट में आने से मौत हो गई, तो किसी ने अपने पिता, माता या अन्य करीबी रिश्तेदार को हमेशा के लिए खो दिया है। प्रतियोगी छात्र मानसिक रूप से परेशान हैं और 13 जून को प्रस्तावित PCS 2021 की प्रारंभिक परीक्षा के लिए तैयार नहीं हैं। प्रतियोगियों ने मुख्यमंत्री और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को पत्र लिखकर मांग की है कि PCS 2021 की प्रारंभिक परीक्षा को कुछ दिनों के लिए टाल दिया जाए और ओवर एज हो रहे अभ्यर्थियों को पीसीएस परीक्षा में दो अतिरिक्त अवसर भी प्रदान किए जाएं। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर कहा कि पीसीएस परीक्षा में उत्तर प्रदेश से सबसे बड़ी संख्या में छात्र शामिल होते हैं और उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। ज़्यादातर प्रतियोगी छात्र महामारी से पीड़ित हैं और ऐसी स्थिति में तमाम छात्रों ने अपने करीबियों को भी खोया है। इन परिस्थितियों को प्रतियोगियों की मानसिक स्थिति समझना आवश्यक है। ऐसे में जो अभिभावक हैं और प्रतियोगी छात्रों की मानसिक दशा को समझते हुए उन्हें राहत प्रदान करें। आपसे निवेदन है कि PCS 2021 की परीक्षा कुछ समय के लिए स्थगित कर दें। और इसी के साथ जो ओवर एज अभ्यर्थी हैं उनको भी दो अवसर देने की बात यहाँ पर कही जा रही है। पिछले साल भी कोविड के कारण तमाम अभ्यर्थी पीसीएस परीक्षा में शामिल होने से वंचित रह गए थे। तो फिलहाल ये जो मांग है बिल्कुल जायज़ है, मैं इसका समर्थन करता हूँ। वर्तमान में जो स्थितियाँ बन रही हैं उसको देखते हुए यूपी PCS 2021 की प्रारंभिक परीक्षा को कम से कम जुलाई तक के लिए तो ज़रूर टाल देना चाहिए, क्योंकि अगर परीक्षाएं होती हैं तो निश्चित रूप से इसका खामियाजा जो अभ्यर्थी हैं वही भरेंगे।
आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगली खबर पे। तो 11 मई से यूपीटीईटी के लिए आवेदन शुरू होने पर अब संशय है। कारण ये है कि एनआईसी, जहां से यूपीटीईटी के ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया की शुरुआत होती है, वहां के दो से तीन अधिकारी कर्मचारी कोरोना संक्रमण के चलते अपनी जान गंवा चुके हैं। ऐसे समय में जब सरकार के पास यूपी बोर्ड परीक्षा को लेकर असमंजस है, तो यूपीटीईटी के लिए 11 मई को विज्ञापन जारी होगा, इस बात को लेकर भी असमंजस की स्थिति है। सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी का कहना है कि इसके बारे में अभी शासन स्तर से चर्चा करने के बाद ही कुछ कहा जा सकता है। तो मिला जुला कर स्थिति ये बन रही है कि कोरोना संक्रमण के चलते उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए 11 मई को विज्ञापन जारी होने को लेकर भी सवाल खड़ा हो गया है। कोरोना संकट के चलते यूपीटीईटी 2020 में नहीं हो पाई थी और ऐसे में शिक्षक भर्ती में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों के लिए यूपीटीईटी का इंतजार थोड़ा सा और बढ़ सकता है। तो सचिव, परीक्षा नियामक प्राधिकारी और बेसिक शिक्षा विभाग की ओर से मार्च में ही बताया गया था कि 11 मई को यूपीटीईटी के लिए विज्ञापन जारी होगा और 18 मई से 1 जून के बीच इसके लिए ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। परीक्षा जो थी वो 25 जुलाई को कराने के बारे में बात कही गई थी, लेकिन वर्तमान स्थितियों को देखते हुए अब कुछ भी बिल्कुल नियत नहीं है कि ये परीक्षा कब होगी और किस प्रकार से होगी। यूपीपीसी यूपीपीएससी के बारे में बात करें तो तय समय पर पुस्तिकाएं नहीं दे सकेंगे अभ्यर्थी। कोविड नाइन्टीन के कारण आयोग ने जो कापियों को दिखाने की तिथि थी उसको स्थगित कर दिया है और इसमें उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीज़न परीक्षा 2018 और समीक्षा अधिकारी यानी कि आर ओ आर ओ परीक्षा 2017 के अभ्यर्थी जो अपनी कापियाँ देख सकते थे अब तय समय पर नहीं देख पाएंगे, क्योंकि कारण यहाँ पर यह है कि यूपीपीएससी ने उत्तर पुस्तिकाएं देखने के लिए जो कार्यक्रम निर्धारित किया था कोविड नाइन्टीन के मद्देनज़र उसे टाल दिया है। परीक्षा नियंत्रक अरविंद कुमार मिश्र के अनुसार अगली तिथि की जो सूचना होगी वो बाद में दी जाएगी। पीसीएसजे 2018 के अभ्यर्थियों को उच्च न्यायालय के आदेश के अनुपालन में और जन सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत परीक्षा की उत्तर पुस्तिकाओं के अवलोकन के लिए 5 मई को बुलाया गया था। फिलहाल अब ये जो डेट्स हैं वो पोस्टपोन कर दी गई हैं, नई डेट्स अभी डिक्लेयर नहीं हो पाई हैं। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से केंद्रीय सुरक्षा बलों में कांस्टेबल जनरल ड्यूटी, जिसको आप जीडी कहते हैं, जीडी परीक्षा 2020 के लिए चालीस हज़ार पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया इसी महीने शुरू होगी और कोरोना संक्रमण के चलते भर्ती प्रक्रिया में देरी भी यहाँ पर हो सकती है। कोरोना की वजह से एसएससी की ओर से सिपाही भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया जो थी वो थोड़ी सी डिले हुई है, लेकिन मई के पहले सप्ताह में अब इसे शुरू करने की घोषणा कर दी गई है। दिल्ली में कोरोना संक्रमण के चलते एसएससी मुख्यालय में पचास फीसदी कर्मचारियों की उपस्थिति का नियम लागू है।
और कर्मचारियों के नहीं आने से भर्ती प्रक्रिया से जुड़ी तैयारियाँ पिछड़ रही हैं। आयोग के सूत्रों की मानें तो कर्मचारियों की कमी से अधिकांश भर्ती परीक्षाओं की तैयारी पर असर पड़ सकता है। संबंधित विभागों की ओर से पदों का विवरण नहीं भेजा गया है, जिससे पहले से तय तिथि 25 मार्च को Constable GD भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो सका था। और केंद्रीय सुरक्षा बलों के लिए लद्दाख और जम्मू कश्मीर के कोटे का निर्धारण पूरा नहीं होने से मार्च में विज्ञापन जारी नहीं किया गया था। एसएससी की ओर से Constable GD भर्ती परीक्षा 2020 के लिए यहाँ पर सीएपीएफ, इसके अलावा एनआईए और सचिवालय सुरक्षा बल, जिसको आप एसएसएफ कहते हैं, इसके अलावा बीएसएफ और अन्य असम राइफल्स वगैरह में लगभग चालीस हज़ार पदों पर भर्ती की जाएगी। एसएससी के क्षेत्रीय निदेशक राहुल सचान के अनुसार Constable GD भर्ती के लिए आयोग में तैयारी चल रही है, जल्दी इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगली खबर में। मई में होने वाली जेईई मेंस की परीक्षा भी कोविड नाइन्टीन की वजह से स्थगित कर दी गई है और इसके बारे में केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने ट्वीट करके जानकारी दी है और ये भी कहा है कि अब इसकी जो आगामी डेट्स होगी वो अभी डिक्लेयर नहीं है। जेईई मेंस का स्थगित किया जाना तीसरा सत्र सत्ताईस, अट्ठाईस और तीस अप्रैल को आयोजित किया जाना था। अब जेईई मेंस के मई 2021 सत्र को भी स्थगित करने का फैसला किया गया है। नया कार्यक्रम बाद में तय किया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय की कुलपति प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव की अध्यक्षता में मंगलवार को परीक्षा समिति की बैठक ऑनलाइन माध्यम से हुई। बैठक में स्नातक सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के साथ ही परास्नातक और प्रोफेशनल कोर्स के पहले, दूसरे और तीसरे सेमेस्टर के छात्र छात्राओं को बिना परीक्षा अगली कक्षा या सेमेस्टर में प्रोन्नत करने का फैसला लिया गया है। विश्वविद्यालय परीक्षा समिति के इस फैसले से पच्चीस हज़ार से अधिक छात्र छात्राएं लाभान्वित होंगे। स्नातक अंतिम वर्ष के छात्र छात्राएँ पूर्व की कक्षाओं के प्रदर्शन के आधार पर प्रमोट किए जाएंगे और उसी के आधार पर अंकपत्र दिए जाएंगे। स्नातक जो प्रथम वर्ष की परीक्षा है और स्नातक व प्रोफेशनल कोर्स अंतिम सेमेस्टर की परीक्षा जुलाई या अगस्त में कोरोना महामारी को की उसमें जो स्थिति रहेगी उसको देखते हुए करवाई जाएगी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय और इससे संबंध कर, जो कॉलेज हैं उनके विषम सेमेस्टर की मुख्य परीक्षाएं और स्नातक द्वितीय और तृतीय वर्ष की बैक पेपर की परीक्षाएं तीन अप्रैल से शुरू हुई थी, लेकिन कोविड का संक्रमण तेजी से बढ़ने के कारण दस अप्रैल से सभी परीक्षाएं स्थगित कर दी गई थी। इसके अलावा पंद्रह अप्रैल से स्नातक द्वितीय और तृतीय वर्ष की वार्षिक परीक्षाएं प्रस्तावित थीं, जो बढ़ते कोरोना संक्रमण के कारण शुरू नहीं हो सकी।
इसके पूर्व इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन ने स्थगित हुई परीक्षाएं 30 अप्रैल से कराने का निर्णय लिया था, लेकिन कोरोना संक्रमण के कारण परिस्थितियां विपरीत होने और परीक्षाओं को फिर से टालना पड़ा। यहाँ गौरतलब है कि पिछले साल कोरोना संक्रमण के कारण विश्वविद्यालय प्रशासन ने केवल अंतिम वर्ष और अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं ही आयोजित करवाई थी। बाकी छात्र छात्राओं को अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया गया था। परीक्षा समिति की बैठक में परीक्षा नियंत्रक professor Ramendra Kumar Singh, registrar professor N K Shukla, chief proctor professor Harsh Kumar सहित सभी डीन आदि शामिल होंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि विभाग को इकाई मानकर शोध में देंगे प्रवेश। संयुक्त शोध प्रवेश परीक्षा क्रेट के जरिए 2020 के जरिए पीएचडी प्रवेश में आरक्षण लागू करने के लिए विश्वविद्यालय और कॉलेजों में विभागों को इकाई माना जाएगा। परीक्षा समिति ने साफ किया है कि विषय विशेष के शिक्षकों के आधार पर सीटों की गणना होती है, इसलिए विभाग को आधार यहाँ पर मानकर इसके बाद ये जो प्रक्रिया है उसको आगे बढ़ाया जाएगा। और दोस्तों आपको याद दिला दें कि करंट अफेयर का जो वीडियो होता है ये रोज़ सुबह पाँच बजे आपके लिए अपलोड कर दिया जाता है। बिल्कुल इसे आप लोग मिस मत किया करें। रोज़ दोपहर में बारह बजे स्टेटिक जीके का एक वीडियो अपलोड किया जाता है और ये वीडियो आपके लिए होने वाली जूनियर शिक्षक भर्ती परीक्षा, यूपीपीसीएस, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी और अन्य सभी परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो इसको भी आप लोग जरूर वॉच किया करें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। शीघ्र मिलेंगे आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।